तो है गाइज वेलकम बैक तो मैं निव वीडियो और गाइज गेम के अंदर आज शुका है निव बनी रोयल इवेंट भाई बहुत ही माज़ा आने वाला है तो प्लीज गाइज आप रोग शुरुस लेके अंतिम तकल देखो और गाइज बनी रोयल में इस पी मानेंगे और सब निखालेंगे ठीक है चलो देखते हैं बनी रोयल में क्या क्या एटम आया है तो सबसे पहले यहां पर देखो तो यहां पर आया है यह पहले जी 36 गन का इसकीन ठीक है जो डेमेज है डबल प्लॉस और एक रेंसी है सिंगल माइनस ठीक है तो चलो उसके बाद अंदर जा में यह गन का स्कीन है उसके बाद यहां पर एक गुलवाल का स्कीन है और उसके बाद बाद करें तो यह बैक पैक है ठीक है बैक पैक भी बहुत ही मस्त है तो इसमें हमना स्कीन मारना स्टार्ट करते है सबसे पहले उससे पहले यहां पर टैप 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 कर लेते है ताकि हम सब को मिल जाए ठीक है तो आपको भी भाई एक बात याद रखो जैसे मैं स्पिन मार रहा हूँ वैसी आपको भी स्पिन मारना है ठीक है कभी जाएको मिलेगा तो यहाँ पर चलो जो मैं पर 1 मतलब 1.500 का स्पिन मारते है 150 का स्पिन 10 प्लस 1 का और देखते हैं इसमें क्या मिलता है तो फर्स्ट में चस्माओ अगरा मिला ओक्या चलो कोई बात नहीं यहाँ पर फिर से भाई टाप टाप करते है और टाप टाप करने के बाद हम फिर से मारेंगे 10 प्लस 1 150 डाइमोंड का ठीक है तो चलो यहाँ पर 150 डाइमोंड का इस फिर्म लग चुका है और देखते कैच का इस बाद मिलेगा क्या मिलेगा इस बाद कोई इटम या नहीं मिलेगा तो भाई अभी तो फिल्हाल नहीं मिला चलो यहाँ पर 22 लाग फोड चुका है चलो फिर से मैं यहाँ पर टप टप करके एक बार बैक जाताऊ-टीक', ओके सेटिंग में जाके उसके बाद क्लेर कैच कर लेता हूं अगर मिलने बाद होग तो बहुत जल्दी मिल जाएगा मेरेगा .ख ूख है चलो यहाँ पर मैं क्लेर कैच करके फिर से लक रोयल में जाता हूँ गाईज ओके यहाँ पर लक रोयल में आ चुका हूँ और यहाँ पर सबसे पहले गोल्ड रोयल पर स्पीन मार देता हूँ मैं ठीक है 10 प्रॉस वन का ओके यहाँ पर मैं स्पीन मार दिया उसके बाद अब चलते हैं गाईज यहाँ पर बनी रोयल में और यहाँ पर 10 प्रॉस वन 150 डाइमूंड के मारते हैं अब यहाँ पर देखते हैं गाईज क्या मुझे मिलेगा कोई आइटम या नहीं मिलेगा तो भाई लोग क्या ही बताओ अब भी तो नहीं निकला चलो फिर जे मारते हैं गाईज यहाँ पर 10 प्रॉस वन 50 डाइमूंड का 150 डाइमूंड का और यहाँ पर क्या कुछ मिलेगा ओ भाई काउन डाचुलेशन क्या मिला ओ भाई भाई देखो यहाँ पर मेरे को गुलवाल का स्कीन मिल चुका है भाई स्वाब बनी का भाई बोले तो घजब यार देखो यह गुलवाल के स्कीन कितना ही मस्त है भाई लोग बोले तो घजब यार मज़ा आ गया भाई जो बो देखो क्या ही गुलवाल के स्कीन भाई स्वाब बनी बननी का पिक्चर लगा एक बाख माजा आगया बाई खुश कर दिया दिल तो मेरा आज चोलो बहुत वर्या गाई जगर एक आइटम निकालना है आपको तो कम से कम भाई 600 डैमोंड होना चाहिए 600 650 एक आइटम निकालने के लिए इस तीनों आइटम में से और उसके बाद ही भाई कुछ निकाल पाओगे दूसरा मतलन तो अठारा सो दो अठारा सो या फिर दो हजा डैमोंड होना चाहिए आपको टोटल निकालने में ठीक है अठारा सो दो हजा डैमोंड होना चाहिए टोटल निकालने में यह आइटम ठीक है यहाँ पे यह गन का स्कीन यह करने उस पर भी जरू częूर कर दो प्रयोकह करते को मुझे उर्ष जरू करते रहों कि यह आप लोग कमेंट करते रहें कि निकाल दो ac verdad यह बिंदे मृपक कि अब hall now रिडियम कर में यह व्हाम सदिनवाहर को जो किया' ुल मैं सब्से पहले वेत गन का इसकीन सब के को उपन करते देखे इसमें से हनुए और मैदनेम मिलता और नहीं मिलता ठिक है तो प्रीज बहुतन कर रहा है को यहाँ 1967प्षा कईट सेरों देखते हैं, ओ भाई, गरोजा के फाइनली मेरे को परमानेंट ये गन का स्कीन मिल चुका है, और भाई बात करी ये तो बहुत पुराना गरोजा गन का स्कीन ये न, भाई सहाब मजा आगी है भाई, चलो फिर सी यहाँ पर ओपन करते, कोई आइटम मिलेगा, ये देखो स्का मुझे मिल चुका है, फाइडल अब अब यहाँ पर ओपन करते, कोई आइटम मिलेगा, नहीं मिला भाई, बाई, दो दो गन का स्कीन परमानेंट देदेगा, इतना जल्दी थोड़ी न देगा मेरे को, चलो इसको भी ओपन कर दिया, अब हैपी पोटी को ओपन करते, अकरेट नहीं मिला कुछ, चलो अब इसको उपन करते, कुछ नहीं मिला भाई, चलो, उसके बाद यहाँ पर कुछ नहीं है, अब आपको मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर जाके यह गन का स्कीन सब मिला मेरे को, सारे आपको दिखाता हूँ, एक मिनट, यह गन का स्कीन मिला, अब मेरा पास यह हो है तो भाई यह वो क्यों कर ले थे ना इन सब को क्यों कर गदा है चौलों अब यह तो हो गया उसके बाद यहां पे भी मिला यह मिला MP40 में 7 day के लिए उसके बाद स्नाइपर इस पास का यह मिला ग्रेनेड में इसमें यह सब मिला ठीक है अब यह देखो भाई गुलवाल का स्कीन यह देखो चलो इसको यह क्यूप कर लेते हैं और स्क्यूप करने के बाद बैक जाते है ठीक है चलो बहुत बढ़िया गाईज त जो आए हाथ में कोई गन की शिन नहीं है तो चलो हाथ में तो रखना पड़ेगा न मेरे भाई हाथ में कुझ सा रखो रखो यह बढ़िया लगड़ा है चलो तो जो आईटम था वह शारे मैं निकालके आपको दिखा दिया और टोटल कितना डैमोंड लगा वो भी मैं आप को बता दिया तो I hope guys ये वीडियो आपको पसंद है ये वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब